हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर Delhi University में admission लेना चाहते हैं, Delhi University का CUET का एप्लीकेशन किस तरीके से फॉर्म फिल करना है उसके बारे में बात करेंगे। बड़ा आसान है, कोई इशू नहीं है। बस ये कि पहले उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को समझ लीजिए, उसके बाद आप आराम से Delhi University का CUET का फॉर्म फिल कर सकेंगे। ये रहा C U T dot Samarth वाले वेबसाइट पर चले जाएंगे, जाती आपको इस तरीके का आइकन दिखेगा। एक तो ये कि लाइक काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का क्वेरी था कि CUET पे वीडियोज़ बनाया जाए, तो आपको जिस किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड वीडियो चाहिए फॉर्म को लेकर या और भी किसी स्पेसिफिक कोर्स से रिलेटेड वीडियो चाहिए, कमेंट करिए, उस हिसाब से वीडियोस बना दिया जाएगा। तो सबसे पहले आपको रजिस्टर वाले बटन पे चले जाना है। यहाँ पे अगर जो स्टूडेंट रजिस्टर कर चुके हैं तो डायरेक्ट साइन इन वाले बटन पे भी जा सकते हैं। अब इस पर कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे कि ये कि आपके पास फोटो, सिग्नेचर और आपका अगर कोई कैटेगरी से बिलोंग करते हैं like S C S T O B C, तो वो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। साइजेज इन्होंने बता दिया फिफ्टी के बी से थ्री हंड्रेड के बी, बाकी चीज़ों को लेकर भी इन्होंने बता दिया टेन के बी से टू हंड्रेड के बी के बीच में, और आपका सिग्नेचर जो हो फोर के बी से थ्री हंड्रेड थर्टी के बी के बीच में। उससे पहले मैं आपको बता दूं फ़ी को लेकर, अगर आपका तीन सब्जेक्ट सिर्फ चूज़ करते हैं, तीन सब्जेक्ट अगर है तो आपको सेवन फिफ्टी पे करना पड़ेगा। तीन सब्जेक्ट्स अगर ज़्यादा होता है तो ऐसे में फिफ्टीन हंड्रेड पे करना पड़ सकता है, और अप टू टेन भाई साहब इसमें बहुत ज़्यादा पैसा लिया जा रहा है, यही कर सकते हैं। अब इसके बाद जो है देख यहाँ पे देख लीजिए, ये भी कहना चाह रहे हैं कि आप एक बार पहले इन्फॉर्मेशन बुलेटिन पढ़ लीजिएगा और उसके बाद फिर क्लिक है टू प्रोसीड पे क्लिक करेंगे सबसे पहले, और यहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल मांगा जाएगा। देखिए फॉर्म कैसे फिल करना है, एक बेसिक चीज़ें मैंने बता दिया है। मेन सबको इशू होता है यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करने में और कोर्स सब्जेक्ट सेलेक्ट करने में। तो अभी हम मतलब यहाँ पे डिटेल डालेंगे, उसके बाद ये सारे डिटेल डालने के बाद यहाँ पे सबमिट करेंगे, एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालते ही सबमिट वाला मतलब पहले इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही सबमिट करेंगे तो फिर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालेंगे फिर से डालेंगे, आपका अकाउंट बन जाएगा और एक एप्लीकेशन नंबर आपके ईमेल पे या आपके मोबाइल नंबर पे दोनों पे चला जाएगा। फिर वो एप्लीकेशन नंबर डालेंगे और पासवर्ड, पासवर्ड के लिए आप यहाँ पे एक पासवर्ड बना रहे हैं, देख लीजिए ये पासवर्ड जो आप बनाएंगे इसी पासवर्ड से डायरेक्ट लॉगिन करेंगे। लॉगिन कहाँ करेंगे, या तो डायरेक्ट लॉगिन हो जाए, वरना साइन इन वाले बटन पर फिर से जाकर साइन इन पे क्लिक करके आप यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगा और पासवर्ड मिलेगा और ये कैप्चर डाल के आप डायरेक्ट साइन इन कर सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी कर चुका है इसलिए मैं डायरेक्ट कर, लेकिन मैं आपको Delhi University का दिखाना चाह रहा हूँ कैसे होगा। देख सकते हैं मैंने पहले ही अकाउंट बनाया था, इस वजह से अब मैं फिर से कह रहा हूँ वो वीडियो हमारा देख लीजिएगा, थर्टी मिनट का मैंने वीडियोस बनाया, वो लिंक वीडियो, उसका लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम डाल देंगे, एक बार थोड़ा देख लीजिएगा। बाकी जो यूनिवर्सिटी वाला सेक्शन में तो अब यहाँ पे डायरेक्ट हम लॉगिन करते हैं, ठीक है। तो पहले जो है हम ये वाला इसको ही पहले अपने आप से वो कर लेते ताकि बाद में इशू ना मेरे साथ। हाँ, अब इसका लॉगिन वाला पैनल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन वाला पैनल पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपका डिटेल शो कर रहा होगा। आपको कुछ नहीं करना है, मतलब कुछ भी हो जाए, आप डायरेक्ट अगर बैक भी आ जाए तो भी आपको हर बार लॉगिन करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म पे अभी not submitted इसलिए दिखा रहा है क्योंकि हमने पेमेंट किया ही नहीं है, क्योंकि मैंने मैंने एज ए सैंपल के तौर पे इसको यूज़ करा है। तो अब हम कंटिन्यू टू एप्लीकेशन फॉर्म पे चले जाते हैं। अब देखिए आपको कितने स्टेप में फॉर्म, पहला में आपको एप्लीकेशन पर्सनल डिटेल फिल करना पड़ेगा, एजुकेशन डिटेल, एग्जामिनेशन सेंटर, आपको आज ही पहले ही पता चल जाएगा कि आपका सेंटर कहाँ होने वाला है, आपको पहले ही पता चलेगा क्योंकि आप खुद ही चूज़ करेंगे। ये यूनिवर्सिटी आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा और पेपर डिटेल, पेपर कौन सा सब्जेक्ट आपको पढ़कर देना है वो, यानी उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है वो, और अपलोड डिटेल, कुछ पीडीएफ अपलोड करना पड़ेगा जैसे फ़ोटो, जेपीजी, और बाकी कैटेगरी है तो बाकी प्रीव्यू करके फाइनल सबमिट कर दीजिएगा। तो अभी हमने कुछ बेसिक डिटेल पहले ही फिल कर रखा है, आप उसको देख लीजिएगा। हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए डायरेक्ट हम यूनिवर्सिटी वाला सेक्शन में चलते। पहला स्टेप मैंने क्रॉस किया, अब आ गया एजुकेशन डिटेल में। एजुकेशनल डिटेल में आपसे टेन ट्वेल्व का डिटेल मांगा जाएगा, और अगर बाय the way twelve का नहीं है तो भी यहाँ पे देखिए, जैसे हमने बिहार का दो सिटी सेलेक्ट किया है, आप अगर चाहें तो अपडेट वाला सेक्शन में आपका अपडेट सेक्शन शो कर रहा होगा, उसमें भी जाकर कर सकते हैं। हम बिना टाइम वेस्ट किए डायरेक्ट यूनिवर्सिटी वाले सेक्शन में आते हैं, और यहाँ पे आने के बाद पहले हम थोड़ा आपको दिखाते हैं। जब आप यूनिवर्सिटी वाले सेक्शन में जाएंगे तो कुछ इस तरीके से शो कर रहा हूँ, हम दिखाते हैं किस तरीके से। जैसे ही जब यूनिवर्सिटी वाले सेक्शन में जाएंगे तो ये देखिए इस तरीके का आइकन आपको शो कर रहा होगा। अब मान लीजिए आपको Delhi University में अप्लाई करना है, कोई भी, मैं एक एग्जांपल लेना, चलिए अब हम यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में चले जाते हैं। नीचे स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो जैसे ही यहाँ पे यू वाला सेक्शन आपको दिख जाएगा, ये रहा यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, ये रहा यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। अब यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली हम इस पर सिंपली सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पे अब हम कोर्स सेलेक्ट करना चाहेंगे, इस पर हम सेलेक्ट किए। यहाँ पे देख लीजिए एंथ्रोपोलॉजी है, बायोलॉजी है, बायोकेमिस्ट्री है, फिजिक्स है, पॉलीमर है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, इन्वायरमेंटल है, जियोलॉजी है, स्टैटिक्स है, होम साइंस है, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, लैंग्वेज के भी हैं, सोशल वर्क हैं। हम यहाँ पे पहला एक एग्जाम्पल, हम दो फॉर्म फिल करेंगे, एक पॉलिटिकल साइंस सेलेक्ट किए यहाँ पे। अब इसके बाद ऐड बार पे क्लिक कर दिए, हमने एक सेलेक्ट कर लिया। अभी हम अच्छा इसको पढ़ लीजिए, क्या करें, any one from section one और any three from section two, यानी एनटीए ने नोटिफाई किया था। बड़ा सिंपल है कि फर्स्ट में आपको लैंग्वेज चूज़ करना पड़ेगा और सेकंड से आपको तीन सब्जेक्ट चूज़ करना पड़ेगा। अब लैंग्वेज में या तो हिंदी चूज़ कर, मतलब हिंदी सब्जेक्ट लीजिए या इंग्लिश चॉइस आपके होंगे। और डोमेन में जो आपके ट्वेल्थ में जो सब्जेक्ट है, ट्वेल्थ में जो आपके सब्जेक्ट हैं वही आपको डोमेन लेना पड़ेगा। अब मान लीजिए कोई स्टूडेंट साइंस बैकग्राउंड से है और अगर पॉलिटिकल साइंस में admission लेना चाहते हैं तो साइंस वाले के लिए मोस्ट प्रोबेबली ऐसा होगा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होगा। तो यहाँ पे आपको जो डोमेन सब्जेक्ट चूज़ करेंगे वो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ चूज़ करेंगे। यही तो दिक्कत है, बाकी यूनिवर्सिटी ने ऐसा नहीं किया है, सिर्फ Delhi University ने ऐसा कहा है कि जो ट्वेल्थ में सब्जेक्ट है आपको वही उसी मतलब ट्वेल्थ में आपका सब्जेक्ट है वही पढ़ के आपको देना पड़ेगा, कोई और सब्जेक्ट पढ़कर नहीं। ये Delhi University का क्राइटेरिया, बाकी ऐसा किसी का क्राइटेरिया नहीं है। अब जैसे एक तो मैंने पॉलिटिकल साइंस का ले लिया, मान लीजिए Delhi University में और भी कोर्स में अप्लाई करना चाहते हैं तो बाहर हमें यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं। अब हम फिर से इसी पर ही क्लिक करूँगा। जैसे भी इस पर क्लिक करेंगे तो इस बार जो है हम सोशल वर्क में या फिर बीए प्रोग्रामिंग, बीए प्रोग्राम है Delhi University का, हम इस पर सेलेक्ट कर लेते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पे ऐड बार वाले पे जैसे जब भी सेलेक्ट करेंगे तो ऐड बार पे क्लिक करना होगा। देखिए ऐड बार पे मैंने क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे क्या शो कर रहा है, फिर से again any one from section first और एनी, सॉरी ये रहा एनी वन फ्रॉम एनी या any three from section two और any from one and any from second and third. मतलब कुल मिला के जो इसका रखा गया भाई उसका रखा गया है, लेकिन हाँ इसमें चीज़ें अलग है थोड़ा सा। देखिए any one from और एनी थ्री, यानी या तो एक डोमेन ले लीजिए, सॉरी एक लैंग्वेज ले लीजिए और सेकंड वाला केस में तीन डोमेन ले लीजिए। पहला क्राइटेरिया। अगर ये नहीं कर पाते हैं तो फिर तीन डोमेन के जगह पे आप दो डोमेन लीजिए और तीन जनरल, सॉरी एक जनरल टेस्ट ले लीजिए। मतलब दूसरा क्राइटेरिया ये रखा है कि आप दो डोमेन रख लीजिए और एक जनरल टेस्ट का पेपर दे दीजिए, तो जो भी मेरिट बनेंगे उसी के बेस पे आपको सिलेक्शन मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये रहा। अब इस तरीके से और भी कोर्स ऐड कर सकते हैं और भी यूनिवर्सिटी भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। अब और भी यूनिवर्सिटी के लिए क्या करना होगा, आपको इस यूनिवर्सिटीज़ वाले सेक्शन में चले जाना होगा और यहाँ पे जाने के बाद कोई भी, जैसे मान लीजिए यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, मान सपोज एग्जांपल के तौर पे, या यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद में ही चले जाइए। हम इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप इस इस, इस वाले सेक्शन में जाके ये देखेंगे। अच्छी बात यह है ना कि कौन कौन से कोर्स है उस यूनिवर्सिटी के, ये भी यहीं आपको पता चल जा रहा है। ये बीपी हो गया, आईपीएस सेंटर फॉर, ये सारी चीज़ें हैं। अब मान लीजिए इसमें से कोई भी, मान लीजिए बीकॉम करना है, सपोज बीकॉम करना है, तो हम बीकॉम सेलेक्ट करेंगे और बीकॉम सेलेक्ट करने के बाद ऐड बार पे क्लिक करेंगे और ऐड बार पे क्लिक करेंगे, देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे ये देख लीजिए, पढ़ने का एक बार पढ़ लीजिएगा। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि कौन कौन से सब्जेक्ट आपको आगे चूज़ करना है, आपको इसी के हिसाब से ही चलना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे डोमेन सेकंड में अकाउंटेंसी रखा है, यानी अकाउंटेंसी आपको लेना पड़ेगा और जनरल टेस्ट के बेस पे और लैंग्वेज के बेस पे। यानी कि अगर आपको इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में चाहिए तो एक लैंग्वेज टेस्ट, एक डोमेन में आपका अकाउंटेंसी चाहिए होगा, मतलब सिर्फ अकाउंटेंसी और जनरल टेस्ट। आप सोचिए थोड़ा सा, ये लैंग्वेज और ये जनरल टेस्ट अगर देखा जाए तो बीए प्रोग्राम के लिए हेल्पफुल है, है कि नहीं? लेकिन आपके चॉइस है, आप चाहें तो तीन डोमेन और एक लैंग्वेज, मतलब अल्टीमेटली ये देखा जाए तो चाहे अगर इन दोनों के हिसाब से, मैंने जो हिसाब से देखा है यही कि आप जो है एक लैंग्वेज सब में यू रख सकते हैं, एक ही लैंग्वेज आपका Delhi University में भी काम आ जाएगा, एक ही लैंग्वेज आपका इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में भी काम आ जाएगा। तो आपको ये ज़रूरी नहीं है कि अलग अलग लैंग्वेज चूज़ करें, एक ही लैंग्वेज में दोनों जगह पे काम आ जाएगा, ठीक है, याद रखिए। जैसे मान लीजिए कोई डोमेन सब्जेक्ट भी लेते हैं तो उसमें भी एक ही डोमेन सब्जेक्ट अगर ऑप्शन में है बाकी यूनिवर्सिटी में तो भी काम आ जाएगा। अब ये मैंने ये सारा कर लिया, अब हम आगे क्या करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले हमको सब्जेक्ट चूज़ करना पड़ेगा, इसी के हिसाब से ये एलिजिबिलिटी है और इसी के हिसाब से हमें प्रोसीड टू नेक्स्ट पे जा करके हमको अब सब्जेक्ट चूज़ करना पड़ेगा। ये रहा, यहाँ पे इससे पहले मैंने कुछ सब्जेक्ट चूज़ किया इसलिए हमारा शो कर रहा है। एक सेकंड मैं आपको दिखाना चाहूँगा तो आपको समझ में आएगा। कुछ इस तरीके से आइकन शो कर रहा होगा आपका भी, देखिए ऐसे ही शो कर रहा होगा, बिल्कुल आप वीडियो देख लीजिएगा। अब इसको देखिए, पहला सेक्शन में हमने लैंग्वेज में आप चाहें तो हिंदी भी चूज़ करते हैं, हम यहाँ पे इंग्लिश चूज़ कर लिए, ठीक। सेकंड में क्योंकि हमें जो है अगर हम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के हिसाब से चलें तो हमें एक जनरल टेस्ट सेलेक्ट करना था, तो हम जनरल टेस्ट उस हिसाब से सेलेक्ट कर लिए, वरना नहीं भी करते हैं पहला। अब हम आते हैं Delhi University के बीए पॉलिटिकल के हिसाब से। बीए पॉलिटिकल के हिसाब से Delhi University ने कहा एक लैंग्वेज और तीन डोमेन, तो एक लैंग्वेज हमने चूज़ कर लिया है, हम इंग्लिश चूज़ कर लिए, तो हमारा इसका काम हो चुका है, हो चुका है कि नहीं। अब बाकी रहा तीन डोमेन, तो तीन डोमेन में हम सब यहाँ से चूज़ करते हैं। तीन डोमेन में हमारा मान लीजिए कि ट्वेल्थ में हमारे पास क्या है, पॉलिटिकल साइंस है, ठीक। सपोज़ कर ले हमारे पास पॉलिटिकल साइंस है, तो यहाँ पे हम एक पॉलिटिकल साइंस हमारा यहाँ दिख रहा है। पहला में पॉलिटिकल साइंस हम चूज़ कर लेते हैं। सेकंड में जो है, अच्छा यहाँ पे ये लैंग्वेज भी चूज़ करने को कह रहा है कि आप किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं, मतलब पॉलिटिकल साइंस इंग्लिश में देना चाहते हैं, हिंदी उर्दू किसमें देना चाहते हैं, तो आप चूज़ कर लीजिएगा। दूसरा, अब हमारे पास दूसरा जो सब्जेक्ट है वो हमारे पास होम साइंस नहीं बल्कि हिस्ट्री हमारे पास है, तो यहाँ पे हम हिस्ट्री में भी देखिए, हिस्ट्री में भी इंग्लिश। अगला जो हम ज्योग्राफी ले लेते हैं, मतलब मैं ये देखिए हिस्ट्री पॉलिटिकल ज्योग्राफी इसलिए मैं ले रहा हूँ क्योंकि हमारे ट्वेल्थ में ये सारे सब्जेक्ट्स हैं Delhi University के हिसाब से। अगर ऐसा नहीं है हमारे पास या नहीं होता तो हम इस सब्जेक्ट को नहीं बल्कि कोई और सब्जेक्ट को ले रहे होते हैं। इस बात को समझ लीजिए तो हमेशा के लिए इसमें वरना बहुत दिक्कत होगा। तो हमने फाइनली देख लीजिए इंग्लिश। अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पर के हिसाब से, एक सेकेंड कुछ गड़बड़ हो रहा है, अच्छा डायरेक्ट मुझे यहाँ नहीं आना था, मुझे यहाँ पे नॉट अप्लीकेबल, क्योंकि मैंने इस वाले सेक्शन को छोड़ दिया, यानी कि इस सेक्शन को मुझे फिल करना था, मैंने इसको छोड़ दिया है। तो अभी जो है हम सिंपली इसको नॉट अप्लीकेबल कर लेते हैं। गुड। अब यहाँ पे जो है हम यहाँ पे ज्योग्राफी इसमें सेलेक्ट कर लेते हैं, सिस्टमेटिकली कर सकते हैं, ये रहा, और यहाँ से ये इंग्लिश। अब यहाँ पे आप देखिए तो यहाँ पे देखा जाए तो ये तीन सब्जेक्ट हो गया, एक जनरल टेस्ट एक इंग्लिश हो गया। लेकिन हम क्योंकि बीकॉम में अप्लाई किए तो बोला था कि एक आपका अकाउंटेंसी का भी पेपर होगा, तो यहाँ से हम एक अकाउंटेंसी का पेपर चूज़ कर लेते हैं, इकोनॉमिक्स का एक अकाउंटेंसी का पेपर होगा यहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हैं ये रहा अकाउंटेंसी और कीपिंग का। अब यहाँ से सेलेक्ट कर लिए। अब इसके बाद इस पर क्लिक करके अब इसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं। अब थोड़ा सा दिमाग चले यहाँ पे, आप देखिए कि हम जनरल टेस्ट चूज़ किए हैं ज़रूर हैं, इंग्लिश भी चूज़ किए हैं, तो आपको नहीं लगता है कि आप Delhi University के लिए बीए प्रोग्राम के लिए भी एलिजिबल हो गए हैं, बीए पॉलिटिकल के लिए भी एलिजिबल हो गए हैं, और Delhi University इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के बीकॉम के लिए भी एलिजिबल हो गए हैं। कैसे? बीए प्रोग्राम, बीए प्रोग्राम में एक लैंग्वेज और दो डोमेन और एक जनरल टेस्ट की बात किया था, तो एक लैंग्वेज हो गया, दो डोमेन में हम मान लीजिए हमारा ये दोनों माना जाएगा, खुद ही कंसिडर कर लेगा, और जनरल टेस्ट में हमने ऑलरेडी चूज़ किया ही है। अब हम आते हैं बीए पॉलिटिकल के लिए, तो बीए पॉलिटिकल के लिए तीन डोमेन पॉलिटिकल, ज्योग्राफी, हिस्ट्री रख लिए हैं, और एक लैंग्वेज यहाँ पे भी काम आ गया। तो यानी कि ये जो लैंग्वेज ऐसा है जो कहीं ना कहीं Delhi University और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में भी काम आ रहा है, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये बी कॉम्स के लिए, अब बी कॉम्स के लिए बात करें तो एक लैंग्वेज बोला था, एक जनरल टेस्ट बोला था, और दूसरा एक अकाउंटेंसी बोला था, तीन सब्जेक्ट चूज़ कर लिए हैं। अब आपको इसी के हिसाब से पेमेंट करना पड़ेगा। टोटल कितने सब्जेक्ट हो गए देखा जाए तो, तो चार दो यानी सेवन पेपर हो गए। तो सेवन पेपर तक आपको अराउंड फिफ्टी नाइन बहुत पे करना पड़ेगा भाई, बहुत लोचा है, मतलब पेमेंट ज़्यादा करना पड़ेगा, यही फ़र्क हो। इस बार लास्ट ईयर ऐसा नहीं था, इस बार जो है ज़्यादा सब्जेक्ट जो चूज़ करें उनको ज़्यादा पे। अभी देखिए कौन कौन सब्जेक्ट मैंने चूज़ किया यहाँ पे शो कर रहे हैं। अब इसके बाद हम प्रोसीड टू नेक्स्ट पे चले जाएंगे, और इसके बाद इस तरीके का यहाँ पे हमने ऑलरेडी अपलोड कर चुका है, आप भी एक बार वीडियो देख लीजिएगा। इसके बाद इस पर इस तरीके से अब इसके बाद यहाँ सारे डिटेल शो कर रहा होगा, और अब इसके बाद कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आने के बाद ये सारा जो है टिक बार का बटन है, इस पर लेफ्ट हैंड पे इस पर सब पे टिक कर दीजिएगा, और यहीं से इसके बाद कुछ नहीं करना, आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करते ही आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आगे कुछ भी नहीं करना है। आपका कहाँ सेंटर है ये भी दिखा रहा होगा, यही सारी चीज़ें। प्रोसीड टू पेमेंट पे चले जाइए, ओके। अब इसको देखिए बस हो गया। अब इसके बाद एक ओ टी एक वेरिफिकेशन करने का आ जाएगा, मतलब ईमेल आईडी फिर से डालेंगे, फिर ये कैप्चा डालेंगे तो एक वेरिफिकेशन जाएगा, वेरिफिकेशन होने के बाद होगा। तो बेसिकली यही रहा Delhi University का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का। आगे आगे कुछ भी नहीं है, बस ये फॉर्म फिल कर लिए। एट द एंड में आपको इन्फॉर्म कर दूँ, अगर आप लाइक पेपर दे रहे हैं जिसमें आपको लैंग्वेज पेपर की ज़रूरत है, यानी हिंदी इंग्लिश का, या फिर आपको जनरल टेस्ट का क्वेश्चन पेपर चाहिए लास्ट ईयर जो एन टी ए ने कंडक्ट कराया है, या फिर आपको हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटिकल सोशियोलॉजी ये चार सब्जेक्ट का अगर पेपर चाहिए, तो एक तो मैंने इन सब का पेपर जो है कम्युनिटी पोस्ट पे यानी यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट पर अपलोड कर वहाँ से आप एसेस कर सकते हैं। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो कमेंट करिएगा। Thank you.